Hello everyone, my name is Riddhi. In series में हम लोग पढ़ रहे हैं कि कैसे हमें PSIR Optional prepare करना है। तो एक लेक्चर हम पढ़ चुके हैं जिसमें unit 1 मैंने आपको बताया था कि कैसे आपको प्रिपेयर करना है। अगर आप खुद से प्रिपेयर कर रहे हो या किसी नोट से प्रिपेयर कर रहे हो या किसी भी कोचिंग से प्रिपेयर कर रहे हो या फिर, अ, कोचिंग नहीं भी रेफर कर रहे तो भी। तो unit 1 का मैंने आपको बता दिया था सारी बुक लिस्ट क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कौन से हैं, सब हेडिंग्स, हेडिंग्स वगैरह कौन सी, आपको पूरा स्ट्रक्चर बता दिया था कि कौन कौन से टॉपिक्स पर भी आपको प्रिपेयर करना है। तो अब यही सेम चीज़ हम लोग unit 1 के लिए देखेंगे, unit 2 के लिए देखेंगे। यहाँ पर unit 2 है थ्योरीज ऑफ द स्टेट। तो मेन प्रॉब्लम मैंने आपको बताई थी कि मैंने, अ, बाहर के नोट्स रेफ़र किए थे, जो shubhra ranjan मैम के नोट्स चलते थे, तो उसमें, अ, मेन इशू यही था। वैसे नोट्स ठीक है, अ, जो बेसिक्स समझ में आ गए थे उसमें बेसिक्स के लिए बहुत अच्छे हैं, पर उसमें बोला जाता है कि आपको और बुक्स भी रेफ़र करने की नीड है। तो मुझे वो चीज़ समझ में नहीं आ रही थी। अगर मुझे ही बुक्स रेफ़र करने की नीड है तो या तो आप बुक्स ही बता दो, बुक्स कोई बता नहीं रहा था उस टाइम पर। मार्केट में जिससे भी पूछो सब लोग यही नोट्स पढ़ लो, नोट्स पढ़ लो और, अ, साथ में बुक्स पढ़ लो, पर बुक्स कौन सी पढ़नी है ये तो बताओ। और यूट्यूब वीडियोस भी जितनी भी अवेलेबल है, फलानी फलानी कोई भी वीडियो आप उठा के देख लो, उसमें कोई भी मतलब सारी उल्टी चीज़ें, उल्टी सीधी चीज़ें कोई बता रहा है। आजकल तो वैसे भी टीचर पता नहीं प्लेटफॉर्म पे क्या क्या कर रहे हैं, ये वाले सर ने ये कह दिया, फलाने ने ये कह दिया, ऐसा हो जाएगा। तो ये स-, काम की बात कोई नहीं कर रहा है। तो उसमें बुक्स की मुझे ऑल इन ऑल नहीं समझ में आई थी कि बुक्स क्या रेफ़र करनी है यूनिट के लिए भी, क्योंकि सिर्फ दो किताबें बताई जाती है, ओपी गौबा, एंड्रयू हेवुड, और वो काफ़ी नहीं रहती है पूरा टॉपिक्स कवर करने के लिए, क्योंकि टॉपिक्स में क्वेश्चंस भी बड़े अजीब अजीब से आ जाते हैं जिसमें सिर्फ दो किताबें काफ़ी नहीं हैं, क्योंकि अलग-अलग चीज़ों को रेफ़र करके आपको अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग बुक्स रेफ़र करने की नीड पड़ती है ताकि आप अपने क्वेश्चन को और इन्हांस कर पाओ। फॉर एग्जांपल जे एस मिल के लिए, जो कि थ्योरीज ऑफ स्टेट में भी बताया जाएगा, तो उसके लिए एक अलग डिमांड है। तो जे एस मिल के लिए आप लिबर्टी के क्वेश्चन के लिए आप ऑन लिबर्टी जो उनकी बुक है सिर्फ उतना मटेरियल आप लेकर के आओ। In fact theories of state में भी मैं आपको बता दूंगी कि आपको मटेरियल बहुत ईजिली अवेलेबल भी हो जाएगा। तो वो चीज़ आप बस फोटोकॉपी शॉप पे जाना, वो मटेरियल आप, अ, किसी भी फोटोकॉपी शॉप से मांग लेना, आपको मिल जाएगी। ऑन लिबर्टी की आप मांगोगे तो बहुत अच्छी नोट्स हैं ये। तो अब एक चीज़ और जो बोली जाती है कि जब मैंने नोट्स देखे थे तो वो थे यूनिट 10 से स्टार्ट हो रहे थे, ठीक है। यूनिट 10 है आपकी, ये थिंकर्स वाली यूनिट है। तो सब लोग कहते हैं कि यूनिट 10, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है, थिंकर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, थिंकर्स करने तो बहुत ज़रूरी है, इसमें से तो बहुत क्वेश्चन आते हैं। आप ना थिंकर्स के, मैं आपको जब भी नेक्स्ट बताऊंगी, ये नाइन्थ और टेंथ यूनिट पे आऊँगी तो मैं आपको दिखा दूंगी कि कितने क्वेश्चन आते हैं इस पर। नो डाउट इंपॉर्टेंट है, हर साल एक क्वेश्चन आता है, बट एक से ज़्यादा नहीं आता।
अब यहाँ पर थ्योरीज ऑफ स्टेट है फॉर एग्जांपल, इसमें कितनी सारी थ्योरीज हैं, आप सोच भी नहीं सकते कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं इसमें से। 2022 में ही चार क्वेश्चन पूछ लिए हैं। फिर लोग कहते हैं कि यूनिट टेन बहुत इंपॉर्टेंट है, थिंकर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और कहाँ से इंपॉर्टेंट है? आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, लोगों की बातों में आके सिर्फ चीज़ें नहीं देखनी है, ब्लाइंडली फॉलो नहीं करनी है, खुद से देख के समझ के चीज़ें आप करो। सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि मार्केट में और या फिर किसी कोचिंग की किसी टीचर ने ये बोल दिया है कि यूनिट टेन बहुत इंपॉर्टेंट है, थिंकर्स में से क्वेश्चन आते हैं। भाई हमारा साल तो आपने बर्बाद करवा दिया ना फिर उस चक्कर में। तो थिंकर्स से क्वेश्चन आते हैं, सिर्फ ये बोल बोल के एक ही क्वेश्चन आता है थिंकर्स से ज़्यादा से ज़्यादा। पर unit 2 अभी मैं आपको दिखा दूंगी, 2022 में चार क्वेश्चन पूछे हुए हैं। इनफैक्ट दो क्वेश्चन तो एक ही टॉपिक से पूछ लिया गया, लिबरल से ही दो क्वेश्चन पूछ लिया गया, फेमिनिस्ट से ही 2021 में क्वेश्चन पूछ लिया। बार बार एक ही और सिमिलर लाइंस पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। फिर लोग कहते हैं डायनामिक है पेपर, तो कुछ डायनामिक नहीं है या कुछ अलग क्वेश्चन नहीं है, वही सिमिलर टाइप के क्वेश्चन है। आप देखो लॉक का सोशल कॉन्ट्रैक्ट 2022 का क्वेश्चन है, ये लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट 2022 का क्वेश्चन है, 2021 में जे एस मिल का आइडिया ऑन वुमेन सफरेज पूछा गया है। और ये देख लो, यहाँ पर देख लो आप, 2011 में पूछा है worth of the state is the worth of individuals composing it, ठीक है। अब यही सेम चीज़ आप देखो यहाँ पर, आ, ये दो तीन बार पूछा हुआ है वर्थ ऑफ द स्टेट, ये रहा 96 का क्वेश्चन है, worth of the state in the long run is the worth of the individuals composing it. 95 में ये पूछा हुआ है worth of the state in the long run is the worth of the individuals composing it. बार बार तो सेम क्वेश्चन पूछ रहा है। फिर इधर उधर फालतू की टेस्ट सीरीज़ प्रिपेयर करवाते हैं कि ये वाली टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करो, ये कोर्स ज्वाइन करो, तब जाके तुम्हारा क्लियर होगा। तो ये सब बेवकूफ़ बनाने के टैक्टिक्स हैं, please don't fall for this. And अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएट हो चुके हो तब तो टाइम कम है, पर अगर आप अभी कॉलेज स्टूडेंट हो तो मेरा रिकमेंडेशन यही है, ये वाली बुकलेट डाउनलोड करना, आप सिनॉप्सिस डॉट कॉम वेबसाइट पर जाना, फ्री बुकलेट अवेलेबल है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, ये डाउनलोड करना आप, उसमें आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएंगे। उन टॉपिक्स को आपको पढ़ के जाना है। स्ट्रक्चर मैं यहाँ पर बता ही रही हूँ आपको, इन लाइन्स पे अपने क्वेश्चंस, आंसर्स, सारे टॉपिक्स और unit by unit by unit पूरा कंटेंट आप प्रिपेयर कर सकते हो अगर आप खुद से प्रिपेयर कर रहे हो तो, ठीक है। और कॉलेज स्टूडेंट को रिकमेंडेशन यही है कि खुद से प्रिपेयर करना, क्योंकि उसका एक बहुत सिंपल सा रीज़न है, आप खुद से प्रिपेयर करते हो, दो तीन जगह रिसर्च करते हो, पढ़ते हो, तो ऑटोमेटिकली आंसर आपके जहन में बैठ जाता है, ठीक है। तो एक चीज़ और है जो यहाँ पर समझने की चीज़ है, जब लोग कहते हैं ना कि थिंकर्स इंपॉर्टेंट है, तो आप ये ज़रूर देखना कि अगर जे एस मिल पूछा हुआ है थिंकर्स में, फॉर एग्जाम्पल ये वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है यूनिट टेन, जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कहते हैं, John S Mill, J S Mill अगर पूछा हुआ है यहाँ पर, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि यहाँ का जे एस मिल और अगर जे एस मिल का थ्योरी ऑफ स्टेट यहाँ पर पूछ लिया है तो इसका जे एस मिल और इसके जे एस मिल में ना बहुत अंतर हो जाता है। तो ये कोई नहीं बताता, ये उस टाइम हम लोगों को नहीं पता लगता। तो हम लोगों को क्या करना पड़ गया, मुझे तो एटलीस्ट काफ़ी मेहनत करनी पड़ी थी ये जानने के लिए, चीज़ें समझने के लिए, बिकॉज मुझे लगा था कि लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट और लिबरलिज्म एक ही चीज़ है। तो अब अब इस टाइम फिर उसके बाद बहुत मेहनत करने के बाद, चीज़ें समझने के बाद, जब मैंने पूरी किताबें लिटरली फाड़ के फेंकी थी, वो वाली कोई काम की नहीं थी मेरे हिसाब से। तो तो यूनिट टेन का आप देखो, जैसे पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, तो हम सिर्फ यहाँ पर ना कोई पढ़ नहीं रहे हैं, हम सिर्फ समझेंगे कि चीज़ें हैं क्या और क्या मार्केट में चलता है और क्यों ये चीज़ें आपके लिए जानना ज़रूरी है। पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ में जैसे लिबरलिज्म है, अब यहाँ पर क्लियर कट लिबरलिज्म पूछा है तो आपको लिबरलिज्म के बारे में ही बात करनी है और फर्दर जो भी इससे क्वेश्चंस हैं उसके बारे में बात करनी है। इनफैक्ट पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ के लेक्चर मैंने पढ़ाए भी हुए हैं, फ्री अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप देख सकते हो। अब यहाँ पर तो हमने लिबरलिज्म पढ़ लिया, थ्योरी ऑफ स्टेट में लिबरल पूछा हुआ है, तो यहाँ पर अब हम लिबरलिज्म नहीं लिख देंगे, यहाँ पर क्लियर कट ये डिमांड ही इस टॉपिक की है कि आप लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट पर बात करो, नॉट लिबरल लिबरलिज्म पे बात करो। अब दिक्कत क्या आती है, लोग लिबरलिज्म में भी वही लिख के आते हैं, लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट में भी वही लिख के आते हैं। तो ये प्लीज़ डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा। Liberal theory of state is very different from liberalism, Marxism is very different from Marxist theory of state, okay. तो feminism is very different from feminist theory of state. तो यहाँ पर एक बहुत ही स्पेसिफिक पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट है एग्जामिनर की कि आप थ्योरी ऑफ स्टेट पर ही बात करो, अलग अलग आप पॉइंट ऑफ व्यू ले लो, आइडियोलॉजी ले लो, उनकी थ्योरी ऑफ स्टेट आप बता दो मुझे, और उन पे जो थिंकर्स हैं उनके रिलेटेड वो थ्योरी ऑफ स्टेट पे क्या कह रहे हैं वो बताओ। फॉर एग्जांपल जे एस मिल के जनरल आइडियाज़ बहुत अलग होंगे जे एस मिल की थ्योरी ऑफ स्टेट की बात से, है ना। अब हर बार तो J S Mill theory of state पे नहीं बोलता रहेगा, तो कोई एक पर्टिकुलर बात होगी ना उसने जो थ्योरी ऑफ स्टेट पे बोली होगी, बस वो यहाँ पर आपको फुलफिल करनी है। तो थिंकर्स से क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, क्वेश्चन हर एक यूनिट से आ रहे हैं। आप वेटेज के हिसाब से देखोगे आपको समझ में आ जाएगा ये यूनिट टेन फालतू में इतना बवाल मचा रखा है इसका, इतना है नहीं, एक एक यूनिट आता है, इतना सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है। और प्लेटो पे जो इतनी बड़ी बड़ी किताबें पूरी बना दी गई हैं, पूरी इतनी बड़ी बड़ी पोथियाँ पढ़ाई जाती है ना, उनको प्लीज़ फाड़ के फेंको लिटरली, क्योंकि प्लेटो एरिस्टोटल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखो क्या पूछे हुए हैं, बिल्कुल रेपिटेटिव क्वेश्चंस है, उन्हीं टॉपिक्स पे उन्हीं सब हेडिंग्स पे प्रिपेयर करके चले जाना, आपका एग्ज़ाम डेफिनेटली क्लियर क्लियर हो जाएगा, इसमें कोई दो राय भी नहीं है। क्यों? क्योंकि UPSC चालीस साल से वही सेम चीज़ें पूछ रहा है, तो आपको वो प्रिपेयर करना है। तो दो चीज़ें आपको रेफ़र करनी है, एक आपने फॉर एग्जांपल यहाँ पर unit 2 में देख लिया कि क्या आएगा, ये पूछा हुआ है, अब इनमें भी आगे क्या आ सकता है वो चीज़ आप रेफ़र करोगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से।
तो फिर आप इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे कि अरे यार इसमें क्या पूछा हुआ है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, UPSC क्या पूछ रहा है। फॉर एग्जांपल अगर लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट है तो liberal theory of state direct तो नहीं पूछेगा, और पूछ भी सकता तो वो तो प्रिपेयर करना ही है। बाकी इसके क्या क्या पर्सपेक्टिव है, जैसे लॉक सोशल कॉन्ट्रैक्ट पूछ लिया लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट में, आपसे कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स में पूछ लिया, J S Mill idea on women suffrage पूछ लिया, then worth of the state वाला पूछ लिया। तो ये क्या है, ये तो इन्वर्टेड कॉमा में इन, इन्होंने क्या कहा है वो सारे पूछ लिए। The great and chief aim of men's uniting into commonwealth, ठीक है, ये पूछ लिया, लॉक का शब्द है ये, तो ये पूछा हुआ है आपसे। इनफैक्ट ये क्वेश्चन भी रेपिटेटिव है 2008 वाला। फिर मैकाइवर का क्वेश्चन है 2006 में पूछा था, general will and not so much the will of the state as the will for the state, ठीक है। फिर 2005 का जे एस मिल का क्वेश्चन है अगेन, ये आप क्वेश्चंस पढ़ लेना, सारे रेपिटेटिव नेचर के क्वेश्चन है, ऐसे बहुत ज़्यादा कुछ नहीं अलग नहीं पूछ लिया है। देन प्रिजर्वेशन ऑफ प्रॉपर्टी पे पूछा हुआ है, लॉक का तो बहुत फेमस थ्योरी है, अगर आप नॉर्मल भी कोई किताब रेफर कर लोगे तो उसमें भी आपको मिल जाएगी। किताबें भी मैं आपको बता दूंगी कौन सी पढ़नी ज़रूरी है। मैं एक ऐसी पर्सन रही हूँ जिसको दूसरे के नोट्स पढ़ने का बिल्कुल शौक नहीं रहा है और ना मुझे समझ में आते हैं, और इनफैक्ट उस टाइम पर हम लोगों के टाइम पर हैंड रिटन नोट्स चलते थे, तो वो तो मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आते थे, ना राइटिंग उसकी समझ में आ रही है, और मुझे नहीं पता कि कितने दिमाग वाली वो बंदी या बंदा होगा जिसने वो हैंड रिटन नोट्स लिखे होंगे, तो मैं क्यों रिलाई करूँ ऐसे पर्सन पे। वो एक डाउट रहता है कि पता नहीं इसने सारा लिखा भी होगा या मिस कर दिया, या कौन सी क्लास में बंदी नहीं आई होगी तो मिस कर दिया होगा, है ना, तो वो एक प्रॉब्लम रहती है। हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत प्रॉब्लम है, उनके लिए तो मटेरियल ही अवेलेबल नहीं रहता, ऑल्दो हम लोगों ने यहाँ पर अवेलेबल कराया है, बट मुझे I am really sorry for that, मुझे बुक्स नहीं पता हिंदी मीडियम वाली, ठीक है, बट मुझे इंग्लिश मीडियम की हम लोगों ने बनाया हुआ है सारा कंटेंट, उसका ट्रांसलेटेड पूरा हिंदी मीडियम का आपको मिल जाएगा, तो कंटेंट तो है हम लोगों के पास, पर बुक्स मुझे ऐसा नहीं पता। मैंने बस ये जो इंग्लिश मीडियम वाली बुक्स अवेलेबल हैं उसका ट्रांस उसको उसके उसको रेफ़र करके जो इंग्लिश मीडियम का कंटेंट है उसी का ट्रांसलेटेड वर्जन मैंने यहाँ पर अवेलेबल कराया हुआ है, तो हिंदी मीडियम स्टूडेंट वो रेफ़र कर सकते हैं डेफिनेटली। अब मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, जैसे स्टेट सॉवरेनिटी के क्वेश्चन हैं। अब देखो थ्योरी ऑफ स्टेट पे पता तो नहीं लग रहा कि क्या पूछेगा, तो स्टेट सॉवरेनिटी एक टॉपिक बन जाएगा, क्योंकि इसके रिगार्डिंग ना काफ़ी क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। For example political ideology of globalization is neo liberalism, challenges to sovereignty of the state, contemporary world, modern nation state has been declining in the wake of globalization, impact of uh, globalization on state sovereignty, philosophical basis of doctrine of uh, popular sovereignty and its significance on mankind. तो ये सारे टॉपिक्स आप देख सकते हो। Then liberal theory of state मैंने आपको दिखा दिया कि कैसे सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। फिर neo liberal theory of state, अच्छा इस चीज़ में हमने पूरे चालीस साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रेफर करके ये पूरा मटेरियल बनाया है। Neo liberal theory of state में 2022 में अगेन क्वेश्चन पूछा था, जैसे आप, मैं बता रही हूँ ना आपको इतने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मतलब 2022 में ही मैं आपको क्वेश्चंस बता रही हूँ।
unit 2 बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका वेटेज काफ़ी ज़्यादा है। तो जब भी आप कोई भी यूनिट प्रिपेयर कर रहे हो ना, पहले वो वाली यूनिट्स प्रिपेयर कर जाओ जिनका वेटेज ज़्यादा है। और यूनिट 9 10 का तो डेफिनेटली नहीं है। unit 2 से स्टार्ट करना, unit 2 पढ़ जाओ, यूनिट 8 पढ़ जाओ। यूनिट 8 बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ में से क्वेश्चन आते ही आते हैं, तो ये दोनों यूनिट तो डेफिनेटली पढ़ जाना। unit 1 से क्वेश्चन आते हैं ज़रूर, इनफैक्ट unit 1 से बिहेवियरलिज्म, पोस्ट बिहेवियरलिज्म पे ज़रूर क्वेश्चन आता है, ठीक है, वो चीज़ ज़रूर पढ़ जाना। तो मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रही हूँ, फेमिनिज्म पे या फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Neo liberal theory of state पे 2022 में क्वेश्चन आया था, factors like community, culture, nation weaken the hegemony of neo liberalism today. Then 2018 में भी क्वेश्चन पूछा था, critically examine neo liberal theory of state, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, आप देख लो। अब इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो सिलेबस का टॉपिक है ना वो तो डायरेक्टली पढ़ ही जाओ। फिर 2017 में भी क्वेश्चन पूछा था, comment on neo liberal perspective of state, है ना। तो अब लोग कहेंगे ये तो अलग पूछ लिया, ये तो एग्जामिन पूछ लिया, यहाँ पर कमेंट पूछ लिया, तो ठीक है। 17-18 में सिमिलर क्वेश्चन, रेपिटेटिव क्वेश्चंस हैं। अब इसमें आप क्या अलग से प्रिपेयर करोगे, आप 10 तरीके के मटेरियल रेफर करते हो, क्वेश्चन आना होता है वही सेम, है ना। तो फिर मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट है, मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट में 2019 में देखो क्वेश्चन पूछा गया था, कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस ऑफ मार्क्सिज्म। अच्छा, एक चीज़ यहाँ से समझ में आता है, आजकल ना हर एक ऑप्शनल में UPSC का एक बहुत ही कॉमन पैटर्न रहा है, कोई भी टॉपिक आप प्रिपेयर करके जाते हो ना उसमें कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस ज़रूर पढ़ लेना। तो हम लोगों ने जो नोट्स बनाए हैं उसमें हर एक टॉपिक में ना कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस या एप्लीकेबिलिटी ये चीज़ ज़रूर जोड़ी है। क्यों? उसका एक बहुत सिंपल सा रीज़न है, UPSC कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस पे ना कुछ ना कुछ पूछ रहा है, हर एक टॉपिक का कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस पूछ लेता है। और अगर नहीं भी पूछा तो भी अगर आप कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस किसी चीज़ का ऐड कर कर जाते हो in the context of India या फिर वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में, इंडिया के कंटेक्स्ट में ऐड कर जाते हो तो वो तो बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। आपने सीधा सीधा करंट अफेयर्स को अपने थ्योरी के साथ जोड़ दिया तो वो आपके आंसर को बहुत इन्हांस करता है। फिर 2015 में बेस सुपर स्ट्रक्चर थ्योरी पूछी थी, ऐसे मटीरियलिस्टिक मटीरियलिज्म पूछा था मार्क्स का। फिर कुछ आइडियोलॉजीज, फासिज्म, मार्क्सिज्म, उसमें थ्योरी ऑफ स्टेट का कंसेप्शन पूछा है। तो यही सारे सिमिलर लाइंस पे लेनिन ने क्या कहा है, मार्क्स का again anatomy of this civil society, then Marxist theory of state with reference to dictatorship of the proletariat, Marxist theory of social stratification. अब आप मुझे ना यूनिट 8 के लेक्चर्स देखना जिसमें मैंने मार्क्सिज्म पढ़ाया है, उसके लेक्चर देख के मुझे आप ये डिफरेंस बताना कि ये मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट जो यहाँ पर पूछा हुआ है वो मार्क्सिज्म जो मैंने यूनिट 8 में पढ़ाया हुआ है उससे अलग कैसे है, तो आपको समझ में आ जाएगा। डिक्टेटरशिप और प्रोलेटेरिएट वहाँ पर बताया हुआ है मैंने।
तो अब इसी तरीके के फिर एनाटॉमी ऑफ सिविल सोसाइटी दोबारा से वही चीज़ आ रही है, बार बार वही सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। अब मैं क्या बताऊँ इसमें आप, आप, आपको और क्या दिखा दूँ। प्लूरलिस्ट सोसाइटी है फॉर एग्जांपल, 2019 में again pluralist theory of state आया था, ठीक है। फिर Berlin's notion of value pluralism, Robert Dahl concept of deformed polyarchy. अब हर एक जो भी आप टॉपिक पढ़ोगे उसमें एक थिंकर होता है जो उस चीज़ के लिए बहुत फेमस होता है, इंपॉर्टेंट होता है, तो वो थिंकर तो हमें छोड़ के जाना ही नहीं है। जैसे कि इसमें रॉबर्ट डाल आ गया, ठीक है। ऐसे ही अलग अलग थिंकर्स रहेंगे, अलग अलग टॉपिक के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। मार्क्सिज्म के लिए मार्क्स हो गया है ना, ऐसे ही बाकी भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ से देख जाना या फिर वीडियो पॉज करके आप देख लो। फिर post colonial theory of state है, 2021 में क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, 2020 में भी पूछा था, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है। 2011 में क्वेश्चन पूछा था, अगेन डायरेक्ट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर अगेन, अब मैंने आपको बताया एक थिंकर इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पर भी है। Hamza Alavi's formulation of the over developed state 2009 का क्वेश्चन है, पढ़ जाना, इंपॉर्टेंट है, हम लोगों ने बताया ही हुआ है तो वो आप देख सकते हो। Feminist theory of state, feminist theory of state में से तो सबसे पहले तो 2021 में क्रिटिक ऑफ द स्टेट पूछा है, 2017 में पूछा था इको फेमिनिज्म पर। तो इको फेमिनिज्म मैंने आपको पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ वाला जो लेक्चर है वहाँ पर भी बताया था। इन लोगों ने क्या किया है, एनवायरनमेंट को फेमिनिज्म से लिंक कर दिया बस, कि जैसे नेचर है वही हालत आपने विमेन की कर रखी है, जैसे नेचर की दुर्दशा हो रही है वैसी विमेन की दुर्दशा हो रही है, तो जब तक आप नेचर को ठीक नहीं करोगे वैसी वुमेन को। तो यहाँ पर वुमेन को फिर लाया गया कि आप नेचर के ऊपर ज़्यादा ध्यान लो क्योंकि आप कनेक्ट कर सकते हो उससे। तो ये ये सिमिलर लाइंस पर बात हो रही है, एनवायरनमेंट को फेमिनिज्म से आप जोड़ देते हो तो इको फेमिनिज्म बन जाता है, ऑल एंड ऑल यही बात है। फिर फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन 2016 में पूछा है। फिर 2021 में J S Mill's idea on women suffrage. अच्छा एक चीज़ है, ये वाला जो क्वेश्चन है ना 2021 का, J S Mill's ideas on women suffrage, ये एक अप्लाइड क्वेश्चन है जो कि लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट और फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट दोनों सब हेडिंग्स का पार्ट है, तो दोनों में आप पढ़ोगे ये चीज़, ठीक है, क्योंकि एक ऑब्वियसली एक अप्लाइड क्वेश्चन आ जाता है। जे एस मिल के आइडियाज़ पढ़ रहे हो आप, ठीक है, तो लिबरल थ्योरी में भी पढ़ोगे, फिर विमेन सफरेज पे पढ़ रहे हो, फेमिनिस्ट थ्योरी पे पढ़ोगे, तो अप्लाइड है इस तरीके से। अब देखो ये है आपका पूरा स्ट्रक्चर कि आपको किन लाइंस पे प्रिपेयर करना है। फॉर एग्जाम्पल अब मैंने क्वेश्चन आपको दिखा दिए हैं, इन्हीं क्वेश्चन सारे क्वेश्चन के बेसिस पर ये स्ट्रक्चर प्रिपेयर किया गया है। अब आप एक काम कर लेना, जब मैं आपको स्ट्रक्चर में सारा दिखा दूंगी, बता दूंगी, आपको एक काम करना है, पिछले 40 साल के क्वेश्चंस उठाना। हम लोगों ने तो बुकलेट दी हुई है, वो डाउनलोड कर सकते हो आप, खुद से जाके वेरीफाई करना चाहो तो मार्केट में अवेलेबल हैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, कहीं से भी उठाओ या फिर UPSC की वेबसाइट से डाउनलोड कर लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन।
वहाँ से आपको सिर्फ एक चीज़ देखनी है, आप कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लेना, सारे क्वेश्चंस इन सब हेडिंग से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। यही वो सब हेडिंग्स हैं, बस जितने भी क्वेश्चन आएंगे आपके इन्हीं सब हेडिंग्स का पार्ट होंगे, इसके अलावा बाहर से और कोई क्वेश्चन आने वाला है नहीं। तो ये सब हेडिंग्स में आपके सारे टॉपिक, सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, इन्हीं में आएंगे, ठीक है। तो ये सब हेडिंग्स आपको बिल्कुल नोट करके रखनी है, हर एक टॉपिक के लिए ये सब हेडिंग्स काम आएंगी। In fact not just in this optional, आप किसी भी और ऑप्शनल में भी चाह रहे हो या फिर किसी और सब्जेक्ट में, फॉर एग्जांपल मेंस के किसी भी टॉपिक में चाह रहे हो, तो ये सारी सब हेडिंग्स काम आएंगी, यही इंपॉर्टेंट होती है। तो जैसे स्ट्रक्चर समझ रहे हैं हम, सिलेबस का हमने डाइसेक्शन कैसे किया वो समझेंगे। तो सबसे पहले तो सिंस थ्योरी ऑफ स्टेट ये आपका टॉपिक है, तो आप बताओगे कि इंट्रोडक्शन कि भैया थ्योरी ऑफ स्टेट है क्या, what is theory of state, फिर इसका ओरिजिन कैसा हुआ या फिर बैकग्राउंड, फिर थिंकर्स के पर्सपेक्टिव दोगे, कुछ कंसेप्ट क्या है पूरा, देन कुछ अलग अलग थ्योरीज होंगी या व्यूज़ होंगे या पर्सपेक्टिव होंगे इस थ्योरी के, तो वो आप यहाँ पर दे सकते हो। फिर आ, उसकी एप्लीकेबिलिटी क्या है या फिर कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस क्या है, इंडिया वर्ल्ड दोनों के कंटेक्स्ट में आप यहाँ पर बताओगे। फिर डिक्लाइन कैसे हुआ इस थ्योरी का, डिक्लाइन पर भी आजकल काफ़ी क्वेश्चंस देखे गए हैं, एक देखा गया कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस पर और एक डिक्लाइन, ये दोनों टॉपिक्स पर ना काफ़ी क्वेश्चंस पूछ रहा है UPSC, तो ये दोनों आप टॉपिक्स याद करके रखना और ज़रूर हर एक टॉपिक में पढ़ जाना। चाहे तो अगर आपके नोट्स ऑलरेडी बने हुए हैं ना तो वहाँ पर साइड में ही आप यहाँ पर लिख लेना ऐसे स्टार करके जो भी आप टॉपिक पढ़ रहे हो कि इसका ऐड कर लो, जैसे कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस है और इसमें ये आपने point number one, point number two, point number पाँच पॉइंट्स इसके ना ऐड करके चले जाओ और पढ़ के चले जाना, ताकि एग्ज़ाम में ना आपको एकदम ऐसे कुछ झटका सा नहीं लगेगा। मतलब कहने का मतलब ये है, अगर पांच पॉइंट्स भी आप लिख गए, नोट कर गए, तो आप उन पांचों पॉइंट्स पे एग्जाम में लिख पाओगे। अब क्रिटिसिज्म है, फिर इवैल्यूएट कर दो, कंक्लूड कर दो इसको। अब अगर मान लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आपको कुछ भी एक अलग हेडिंग दिखती है या कुछ भी एक अलग से कोई भी टॉपिक आता है इन फ्यूचर, तो आप उसका अलग सब टॉपिक बना लोगे, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही आपका अलग सब सब टॉपिक यहाँ पर बन जाएगा। तो आपको इसी तरीके से अपना ये जो स्ट्रक्चर है वो बना के रखना है। फिर अब हम आते हैं लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट पर, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है, लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट में है इंट्रोडक्शन करोगे, बैकग्राउंड, कंसेप्ट, थिंकर्स पर्सपेक्टिव, वही सिमिलर चीज़ें चलेंगी, बस मैं आपको ना हर एक थ्योरी के अब एक्स्ट्रा बता देती हूँ क्या ऐड हुआ है। यहाँ पर है types of liberal state, negative, positive, neo liberal, Indian context of liberal state. Neo liberal में से क्वेश्चन भी पूछा गया, बट यहाँ पर हम लिबरल स्टेट की बात कर रहे हैं, तो अगर इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो आप इन जनरल नियो लिबरल लिखोगे, पूरा का पूरा नियो लिबरल जो क्वेश्चन पूछ लिया था उसके ऊपर गाथा लिखने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। यहाँ पर लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट की बात हो रही है, ना कि नियो लिबरल की। तो नियो लिबरल सिर्फ यहाँ पर टाइप्स ऑफ लिबरल स्टेट के हिसाब से ही लिखना है, और ज़्यादा बहुत ज़्यादा गाने नहीं गाने उसके। फिर एप्लीकेबिलिटी बतानी है या फिर contemporary relevance India and world के कंटेक्स्ट है अगेन। फिर कुछ ऑल्टरनेटिव थ्योरीज रहेंगी जिसमें लिबरल्स वर्सेस कम्युनिटेरियंस की थ्योरी है, तो वो आपको प्रिपेयर करनी है। ये चीज़ आपका UPSC ऑलरेडी पूछ चुका है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है का पार्ट है ये, तो इस वजह से आपको ये पढ़ के जाना है, क्रिटिसाइज करके कंक्लूड कर दो इसको। अब अलग अलग थिंकर्स हैं जिन पे क्वेश्चन पूछा हुआ है थ्योरी ऑफ स्टेट के। फॉर एग्जाम्पल जे एस मिल का थ्योरी ऑफ स्टेट है, वो आप यहाँ पर मेंशन करोगे। तो थिंकर्स भी मैं आपको बता दूंगी कौन कौन से आपको पढ़ के जाने हैं इस यूनिट में। तो वही सेम लाइंस आप फॉलो करोगे, वही सेम स्ट्रक्चर, बस यहाँ पर एक चीज़ आएगी एप्लीकेबिलिटी या कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस आप करोगे इंडिया वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में, वो लिख दोगे। और इसमें ऑन लिबर्टी का एप्लीकेशन आप लिखोगे, क्यों? क्योंकि ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पार्ट है और ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पार्ट है, J S Mill on women suffrage. तो विमेन सफरेज पे जे एस मिल ने काफ़ी बात की है, उन्होंने अपनी वाइफ अपनी डॉटर के लिए, उनको एक ट्रिब्यूट के लिए उन्होंने ये सारी चीज़ की थी। फिर ऑल्टरनेटिव थ्योरीज इसमें है radical liberalism by J S Mill, इस पर क्वेश्चन आया है, हार्म प्रिंसिपल इस पर क्वेश्चन आया है, ये सारी चीज़ें आपको प्रिपेयर करके जानी है। तो जे एस मिल पे ये पढ़ना है। फिर नेक्स्ट आपके थिंकर हो जाते हैं, ये है थिंकर नंबर वन जो आपको पढ़ना है थ्योरी ऑफ स्टेट। नेक्स्ट है जॉन लॉक की थ्योरी ऑफ स्टेट जो आपको पढ़ना है, थिंकर नंबर टू। इनके कंसेप्ट में आप पढ़ोगे Locke, state of nature, laws of nature, बाकी चीज़ें तो देखो वही स्ट्रक्चर रहेगा, वो सारा आपको फॉलो करना ही करना है, ठीक है। अब लॉक इन इन दोनों पे ही क्वेश्चन आया, question number one, question number two, दो क्वेश्चन यहाँ से आए हैं, तीसरा क्वेश्चन यहाँ से आया, चौथा ये, पांचवा ये, छठा एंड सातवां क्वेश्चन। देख रहे हो आप कि कितने क्वेश्चन हैं। फिर एप्लीकेबिलिटी कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस में ends of political society and government, then dissolution of government क्या है, लॉक की थ्योरी ऑफ प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्योरी ऑफ प्रॉपर्टी पे तो इतने सारे क्वेश्चन पूछे हैं UPSC ने पहले, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। फिर rights to life, liberty, property of ourselves and others, ठीक है। फिर ऑल्टरनेटिव थ्योरीज में आप मैकफर्सन की थ्योरी ऑन लॉक ये मेंशन करोगे क्योंकि uh, उसी के रिलेटेड क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, तो मैकफर्सन एक इंपॉर्टेंट पर्सन हो जाते हैं, ठीक है। Macpherson is an important person, okay. फिर T H Green, T H Green का भी आप वही सेम लाइंस फॉलो करोगे, ये आपको पढ़ के जाना है। ये कौन से थे यूनिट नंबर, ये ये है थर्ड, सॉरी रूसो मिस हो गया ना, रूसो का फिर ये सारा फॉलो करना है। एप्लीकेबिलिटी में आपको लिखना है रूसो ऑन डेमोक्रेसी, इस पर क्वेश्चन पूछा था। फिर general will, popular sovereignty theory by Rousseau and theory of law, तो ये सारे भी क्वेश्चन ऑलरेडी UPSC पूछ चुका है, इसीलिए हमें पढ़ना है। और रेपिटेटिव क्वेश्चन हैं ये सारे। मैकाइवर का क्वेश्चन एक ही बार पूछा था, तो आप ये पढ़ के जाना, मतलब नॉर्मली पढ़ के चले जाना, ऐसे कोई बहुत ज़्यादा वो करने की नीड नहीं है, बट हाँ आपको पता होना चाहिए जस्ट इन केस आ गया एग्जाम में तो फिर हम कुछ नहीं कह सकते ना। तो थिंकर्स पर्सपेक्टिव में आएगा, मैकाइवर की थ्योरी इंपॉर्टेंट है, एक बार आया था, बट ये ज़रूर पढ़ लेना, ये तो काफ़ी बार आए हैं।
फिर ये कौन सा था, थर्ड था ना, ये फोर्थ है, फिर टी एच ग्रीन फोर्थ है, ये हमें पढ़ना है। फिफ्थ है थॉमस हॉब्स, इसके बारे में हमें पढ़ना है। द कंसेप्ट में आप लिखोगे स्टेट ऑफ नेचर के बारे में लिखोगे, conflict in state of nature, इन दोनों पे क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये दोनों सब हेडिंग्स पर आपको काम करना है। फिर neo liberal theory of state है, इसमें भी यही सब हेडिंग्स चलेंगी सारी, ठीक है। फिर मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट आ जाती है, जिसमें देखो सारी वही सब हेडिंग्स चलेंगी, बट मार्क्स पे थोड़े से कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस पूछे हुए हैं, तो मैं आपको थ्योरीज बता देती हूँ। एक तो आपको थिंकर्स पर्सपेक्टिव में लेनिन के बारे में लिखना है, ठीक है, तो लेनिन ने क्या कहा था मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट पर, वो ज़रूर लिख देना। फिर एप्लीकेबिलिटी या कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस में तो सीधा सीधा आप रेलेवेंस ऑफ मार्क्सिज्म लिखोगे, इस पर तो क्वेश्चन है, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसको तो छोड़ मत देना, और रिपीटेटिव क्वेश्चन है। फिर टाइप्स ऑफ मार्क्सिस्ट थ्योरी, अब मार्क्स ने अलग अलग थ्योरीज के बारे में बात की हुई है, अलग अलग चीज़ें बोली है, जैसे डिक्टेटरशिप ऑफ द प्रोलेटेरिएट बोला है, प्रोलेटेरिएट मतलब वर्किंग क्लास की डिक्टेटरशिप, ठीक है। बुर्जुआ होती है मतलब कि जो रूलिंग क्लास होती है, तो यहाँ पर प्रोलेटेरिएट की बात हुई है, वर्किंग क्लास। अब next Marxist theory of materialism बोला है, फिर चर्च और स्टेट के बीच में कन्फ्लिक्ट है, फिर आइडियोलॉजिकल कंसेप्शन ऑफ स्टेट, जिसमें दो मॉडल्स हम बात करेंगे, एक है इंस्ट्रूमेंटलिस्ट मॉडल, एक रिलेटिव ऑटोनॉमी मॉडल। ये पूछा तो नहीं गया है कभी, बट पूछा जा भी सकता है, है ना। तो ये सब चीज़ें देखो कहाँ से पता लगेंगी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अलावा क्या पूछ सकता है UPSC, है ना। तो वो सब चीज़ें पता लगती हैं बुक्स से, किताबें पढ़ के पता लगाएंगे ना हम, हमें क्या पता कि क्या करना है क्या नहीं करना, वो चीज़ तो फिर बुक्स से रेफ़र करके पता लग सकती हैं कि एंड्रयू हेवुड ने या ओ पी गौबा ने या फिर आर सी विरमानी के लिए ये रेफ़र कर लेना आप। आर सी विरमानी की तो बहुत ही अच्छी बुक है। अगर आपको थ्योरी ऑफ स्टेट पढ़नी है ना, तो एक बुक जो मैं आपको बताऊंगी जिसको आपको रेफ़र करना बहुत ज़रूरी है, इस ये तो पूरा अगर आप करना चाहते हो ना unit 2 पूरी, आर सी विरमानी कर जाओ, बहुत बढ़िया बुक है, मतलब बहुत अच्छा कंटेंट आपको मिलेगा थ्योरी ऑफ स्टेट पर वहाँ से। और अगर आपको ये चाहिए आप एक काम कर सकते हो, या तो आप कॉल कर लो या फिर आप व्हाट्सएप कर लो। मेरे पास ना एक फ्री इसका पीडीएफ अवेलेबल है, तो वो मैं आपको या तो व्हाट्सएप से दे दूँगी, अगर नहीं जाएगा व्हाट्सएप से तो मेल कर दूँगी। तो आप एक काम कर देना, मेल कर देना या फिर व्हाट्सएप कर लेना, या फिर कॉल करके बोल देना कि कहाँ व्हाट्सएप करना है, ये पूछ लेना, कैसे भी आपको जैसे ठीक लगे। और वेबसाइट पे दी हुई है डिटेल्स, तो वहाँ से आप ले लेना, नंबर वगैरह क्या है जो भी है। फिर नेक्स्ट चीज़ है आपके सोशल स्ट्रेटिफिकेशन थ्योरी, इस पर भी क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ चुका है। बेस एंड सुपर स्ट्रक्चर तो मैंने आपको दिखाई दिया था, क्वेश्चन पूछा है। Contribution to the critique of political economy पर भी क्वेश्चन पूछा है। तो इन लाइंस पर आपको अपना प्रिपरेशन रखनी है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के टॉपिक्स तो कवर होने ही चाहिए और बाकी क्रिटिसिज्म कंक्लूड कर देना है इसको, ठीक है। एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखना, अगर आप कोई और मटेरियल भी रेफ़र कर रहे हो मार्केट में जो जितने भी अवेलेबल है, उसमें आपको एक चीज़ ज़रूर नोट करनी है। आपको ये देखना है पिछले चालीस साल में UPSC ने जितने भी क्वेश्चंस पूछे थे या इवन चालीस छोड़ो, हम लोगों ने चालीस किए हैं ऑल दो, बट अगर दस साल के भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या फिर कोई भी आप 2022 का पेपर उठाओ, अगर आपको लगता है ना कि क्वेश्चंस मेरे सॉल्व हो रहे हैं इस मटेरियल से, तभी वो मटेरियल बढ़िया है, अदरवाइज़ वो मटेरियल किसी काम का नहीं है। अगर उससे आपके क्वेश्चन ही सॉल्व नहीं हो पा रहे तो फिर क्यों पढ़ रहे हो उसको हवा में। ये तो मतलब ऐसी बात हो गई, हवा में तीर चलाने वाली बात हो गई, कुछ भी हम पढ़ के जा रहे हैं जस्ट बिकॉज हमें पढ़ना है। तो आपका प्रिपरेशन हमेशा स्मार्ट होना चाहिए, ऐसे अंधाधुंध प्रिपरेशन नहीं करना है, आपको स्मार्टली प्रिपेयर करना पड़ेगा इस तरीके से, इस चीज़ को ध्यान में रख के कि एग्ज़ाम में टाइम बहुत ही कम रहता है जिसमें हमें सारी चीज़ें याद भी रखनी है, फिर लिख के भी आनी है, है ना। तो वो चीज़ के हिसाब से आपको प्रिपरेशन रखनी पड़ेगी अपनी। फिर प्लूरलिस्ट थ्योरी है तो प्लूरलिस्ट में तो वही सेम चीज़ चलेंगी, बस इसमें आप एक चीज़ कर लेना, ऑल्टरनेटिव थ्योरीज हैं तो इसमें Berlin's notion of value pluralism पढ़ के जाना, and then pluralist theory of sovereignty में लास्की के व्यूज़ पढ़ जाना और लीगल सॉवरेनिटी, ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। एंड then पॉलीआर्की पढ़ना है, इसमें रॉबर्ट डाल का डिफॉर्म पॉलीआर्की ज़रूर पढ़ लेना। बाकी पॉलीआर्की का भी चलेगा, थोड़ा सा पढ़ना है इसमें, इंट्रोडक्शन क्या है, ठीक है, रॉबर्ट डाल क्या कहते हैं इस पर, तो इतना मतलब थोड़ा थोड़ा ही करके जाना, बट कर जाना। उसके बाद है आपका post colonial theory of state, इसमें भी यही चीज़ चलेगी, बट यहाँ पर अलग अलग पर्सपेक्टिव्स में आपको बात करनी पड़ेगी post colonial theory of state में। तो दो तरीके के पर्सपेक्टिव आपको देखने हैं, एक है आपका लिबरल पर्सपेक्टिव, दूसरा मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव। क्वेश्चंस आए हैं इसलिए आपको करना है। नेक्स्ट चीज़ आपको ऑल्टरनेटिव थ्योरी में आप यहाँ पर लिखोगे हैमजा आलवीज ओवर डेवलप्ड स्टेट, ये आप पढ़ के जाओगे, इस पर भी क्वेश्चन आया है, और सिंस UPSC रिपीट करता है अपने क्वेश्चंस इसलिए आपको ये चीज़ करनी है। और ये बहुत ही चैलेंजिंग टास्क था, मतलब आ, मैं सोच भी नहीं सकती कि कोई और पर्सन ये मेरे को करके दे देता इतनी चीज़, मुझे नहीं पता, मतलब मुझे बहुत टाइम लगा ये करने में, मुझे नहीं पता मैं कैसे बताऊँ इस चीज़ को। फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट में सारी चीज़ें वही करनी है। ऑल्टरनेटिव थ्योरी में इको फेमिनिज्म आप ज़रूर पढ़ जाना। इको फेमिनिज्म पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ में मैंने पढ़ाया है जो कि यूनिट एट है, तो वहाँ से वो लेक्चर फ्री अवेलेबल है, आप देखना चाहो वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। फिर अच्छा एक और चीज़, यूनिट एट का कंटेंट भी फ्री अवेलेबल है, तो जस्ट डेमो कंटेंट के लिए जब आप वेबसाइट पर जाओगे तो आपको uh, वहीं पर ही PSIR Optional का जो कोर्स रहेगा वहाँ पर एक लिंक मिलेगा डेमो कंटेंट के लिए, वहाँ पर आप क्लिक करना तो आपको ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुकलेट भी मिल जाएगी और डेमो कंटेंट में ही आपको यूनिट एट भी मिल जाएगा पीडीएफ, वो डाउनलोड आप कर सकते हो, रेफ़र कर सकते हो कि क्या है। अब एक यूनिट प्रिपेयर करके मिल ही रही है तो फिर वो रेफ़र करो ना आप। फिर नेक्स्ट चीज़ स्टेट सॉवरेनिटी है, इसमें आप वही सेम चीज़ प्रिपेयर करोगे, बस कॉन्सेप्ट में आप डॉक्ट्रिन ऑफ पॉपुलर सॉवरेनिटी आप करके जाओगे। एप्लीकेबिलिटी में आप एक चीज़ लिखोगे, कि ग्लोबलाइजेशन एंड द स्टेट, ये आप लिखोगे, ठीक है। इस पे क्योंकि क्वेश्चन पूछे हैं, इंट्रोड्यूस करोगे इसको, political ideology of globalisation, impact of globalisation on state sovereignty, decline of modern nation state in globalisation era, सब पे क्वेश्चन पूछा गया है, इस वजह से ये करना है। डॉक्ट्रिन ऑफ पॉपुलर सॉवरेनिटी ये करके जाना है। तो ये सारे टॉपिक्स हैं जो प्रिपेयर करके जाने हैं। UPSC इनमें से क्वेश्चंस पूछता है। अब आप खुद सोचो कि मतलब कैसे ये चीज़ें आपको मिल सकती हैं, मुझे नहीं पता। फिर बुक्स मैं आपको बता देती हूँ, हाँ ये अच्छी चीज़ है। बुक्स अगर आप खुद से प्रिपेयर कर रहे हो, देखो जैसे फॉर एग्जांपल थॉमस हॉब्स पे कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसके लिए उन्हीं की बुक आप रेफ़र करोगे, लिवियाथन रेफ़र करो। अब आपको क्या करना है ना, पूरी लिवियाथन उठा के नहीं पढ़नी है। तो अगर आप दिल्ली में रह रहे हो तब तो ठीक है, अगर आप जस्ट इन केस दिल्ली में नहीं रहते हो, अगर आपके कोई फ्रेंड्स हैं या नोन है या करवा सकते हैं, तो नॉर्थ कैंपस डीयू में ना जो भी फ़ोटोकॉपी वाला आपको मिल जाए, जैसे आर्ट्स फैकल्टी है वहाँ पर उसके बाहर आपको एक फ़ोटोकॉपी शॉप वाला मिलेगा बंदा, उससे आप बोल देना कि मुझे इस किताब की इतने नोट्स आप दे दो, इस किताब की मुझे ज़ेरॉक्स चाहिए, तो वो आपको ना उतना रेलेवेंट मटेरियल आपको दे देगा। या फिर आप अपनी किताब ले जाना, फ़ोटोकॉपी करवा लो, ठीक है। या फिर किसी लाइब्रेरी से आप एक आध दिन के लिए ले लो किताब, उसका फ़ोटोकॉपी करवाओ, वापस दे देना। मतलब यही हो सकता है फीजिबल मटेरियल में। मेरे पास तो, मैं तो इतना अफोर्ड नहीं कर सकती थी इतनी कोचिंग्स, तो मैंने तो यही सब किया था। फिर जॉन लॉक का था second treatise of government by John Locke, फिर वो आप रेफ़र कर सकते हो, सिर्फ जॉन लॉक वाला जो पार्ट है। रूसो वाले पार्ट के लिए social contract by Rousseau, J S Mill वाले पार्ट के लिए तो ऑन लिबर्टी का तो बहुत ही बढ़िया है, वो तो मेरे पास भी अभी पड़ा हुआ है। I wish के वो चीज़ मैं एक मैं कर सकती हूँ, वैसे ट्राई कर सकती हूँ कि अगर मैं वही चीज़ की पिक्चर क्लिक करके ना जो मेरे पास फ़ोटोकॉपी मटेरियल है वो मैं अपलोड कर सकती हूँ, अब अब पिक क्लिक करके पीडीएफ बना के मैं ट्राई करूँगी कि अगर मैं दे पाऊँ। फिर कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो है कार्ल मार्क्स का, एंड्रयू हेवुड की पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज है। अब एंड्रयू हेवुड की बुक तो आप हर जगह लेके घूम नहीं सकते, डेफिनेटली नहीं कर सकते वो चीज़। तो अगर आपके जे एन यू वगैरह के कुछ फ्रेंड्स हैं तो जे एन यू की लाइब्रेरी में ये इजीली अवेलेबल है, वहाँ से आप ले सकते हो। तो मुझे देखो चीज़ें तो सारी पता है क्योंकि ये सब मैंने किया है, मैं ये किताबें बहुत महंगी थी तो इस वजह से अब एक चीज़ के लिए आप क्यों ख़रीदोगे, तो बेटर है कि किसी लाइब्रेरी से आप अरेंज करो और पढ़ लो, वो बेटर रहता है। अब एक किताब जो आप पूरी इस unit 2 के लिए अगर मैं आपको रेफ़र करने बोलूँ कि अगर ये पूरा झमेला नहीं करना आपको छः किताबों का, एक बुक अगर आपको इजीली रेफ़र करनी है तो वो है आर सी विरमानी की किताब है ये, an introduction to political theory. तो ये आप रेफ़र कर जाना, ये बहुत ही अच्छी बुक है। बाकी अगर आप कोचिंग ज्वाइन करने के लिए सोच रहे हो या फिर हम लोगों को ज्वाइन करने के लिए सोच रहे हो, सिनॉप्सिस IAS तो वन स्टॉप सोल्यूशन आपको दे ही रहा है। हम लोगों ने फोर्टी ईयर्स के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कवर किए हैं, तो वो आप देख सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे आप कर लेना, ठीक है। तो अच्छा एक और चीज़ है, ये वेबसाइट है, तो यहाँ पर आप जाओगे कोर्सेज में, ऑप्शनल्स में जाना, ऑप्शनल में PSIR Optional के कोर्स पे आप क्लिक करो, तो यहाँ पर ये डेमो कंटेंट पे क्लिक करोगे ना, यहाँ से आपको मिल जाएंगी फाइल्स। तो जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए अबाउट दिस कोर्स वो आप यहाँ से ले सकते हो। Also please do share this video, मतलब जो लोग खुद से भी प्रिपेयर कर रहे हैं या मेरे जैसे लोग जिनको काफ़ी प्रॉब्लम हुई थी उस टाइम पर, जिनको ये सब करना पड़ा था, तो उनके लिए हेल्प हो जाए और हम लोगों को भी हेल्प हो जाए, क्योंकि मतलब मैंने पर्सनली बहुत ज़्यादा मेहनत की है इस चीज़ पर। So okay, that's all for today, and कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट सेक्शन में लिख कर पूछ सकते हो, and thank you for watching the video.